Hi everyone, welcome back to my channel. आज मैं एक्सप्लेन करूंगी the Jeffrey Dahmer story का episode number three and four. So let's get into the story of the series. इस एपिसोड में भी जेफ की कहानी बताई गई है जब वो थोड़ा बड़ा हो गया था। इस एपिसोड की शुरुआत होती है जब जेफ की मॉम दोबारा प्रेग्नेंट थी। एक दिन जेफ के डैड ने जेफ की मॉम को रोड पर अकेला बैठा देख लिया था और लियोनल जेफ की मॉम को डॉक्टर के पास ले गए थे। जेफ के डैड डॉक्टर को बताते हैं कि जेफ की मॉम बहुत तरह की मेडिसिन लेती हैं और जेफ की मॉम के साथ कुछ सही नहीं है, जिसपे जेफ की मॉम कहती हैं कि वो बस अलग अलग डॉक्टर्स की बताई मेडिसिन ले रही हैं। जेफ की मॉम कहती हैं कि वो बस इस वक्त को ख़त्म करना चाहती हैं और जेफ के डैड और जेफ की मॉम लड़ने लगते हैं, जिसपे डॉक्टर जेफ की मॉम को काम रहने को कहते हैं और कहते हैं कि ये वक्त खत्म हो जाएगा। जेफ थोड़ा बड़ा हो चुका था और वो अपने डैड के साथ था जब लियोनल जेफ को गर्लफ्रेंड बनाने को कहते हैं और वो वहां रखी फिशेस को काटने लगते हैं जो उन्होंने और जेफ ने पकड़ी थी और लियोनल जेफ को वो फिश काटने देते हैं। जेफ उस फिश को काटकर उसका हार्ट निकाल लेता है। जेफ के मॉम और डैड अभी भी लड़ते थे। जेफ की मॉम को लगता था कि लियोनल उसे पागल समझते हैं। तभी जेफ वहां आ जाता है और उसके डैड उसे वहां से जाने को कहते हैं और जेफ वहां से चला जाता है। जेफ स्कूल जाता है जहां उसके क्लास के कुछ बच्चों में से एक लड़का जेफ से उस आदमी को इनैक्ट करने को कहता है जिसके बारे में जेफ ने उन्हें बताया था। जेफ ने उन्हें बताया था कि उसकी मॉम एक पागल आदमी को जानती है और जेफ उस आदमी को इनैक्ट करने लगता है और वो पागल आदमी जेफ के डैड थे। जेफ ने अपने डैड को ही पागल बताया था कि उसकी मॉम एक पागल आदमी को जानती है कि उसकी मॉम एक पागल आदमी को जानती है और जो ऐसा है। और जेफ के क्लास के बच्चे हंसने लगते हैं। जेफ क्लास में होता है जहां उसे एक सुअर को काटकर उसके पार्ट्स निकालने थे। तभी जेफ के पास बैठी लड़की ये करने से मना कर देती है और प्रोफेसर कहते हैं कि उन्हें ये करना ही होगा। जेफ भी उसे ये करने को कहता है पर वो लड़की ये नहीं करती और जेफ उस सुअर के पार्ट्स निकालने लगता है। क्लास के बाद जेफ अपने प्रोफेसर से उस सुअर को साथ ले जाने को कहता है, जिसपे उसके प्रोफेसर जेफ को वो ले जाने देते हैं। प्रोफेसर कहते हैं कि जेफ ने अच्छा किया और जेफ वो सुअर ले जाता है। जेफ को वही लड़का मिलता है जिसने जेफ से इनैक्ट करने को कहा था। जेफ उससे कहता है कि वो उस सुअर को ले जा रहा था उस पर और पढ़ाई करने, और क्या जेफ के साथ पढ़ने वाला लड़का भी जेफ के साथ चलना चाहेगा, पर वो लड़का मना कर देता है। जेफ उसे पसंद करता था पर वो जेफ के साथ नहीं जाना चाहता था। जेफ के मॉम डैड का डिवोर्स हो चुका था और जेफ के भाई की कस्टडी उसके मॉम को दी गई थी, जिससे जेफ के डैड सैड हो जाते हैं और जेफ के डैड अपनी गर्लफ्रेंड के साथ रहने चले गए थे। जेफ के डैड जेफ के भाई से कहते हैं कि वो जब भी चाहे उनसे मिल सकता है, पर जेफ की मॉम जेफ के भाई को लियोनल से बात नहीं करने देती। जेफ घर जाता है जब वो देखता है कि उसकी मॉम और उसके डैड का डिवोर्स हो चुका है और जेफ की मॉम घर छोड़कर जा रही होती हैं। जेफ की मॉम कहती हैं कि जेफ के डैड लियोनल अपनी गर्लफ्रेंड के साथ चले गए थे और वो भी वहां से जा रही हैं उसके भाई के साथ। जेफ अपनी मॉम से कहता है कि वो जेफ को कैसे छोड़ सकती हैं, पर जेफ की मॉम कहती हैं कि जेफ अपना ध्यान रख सकता है और जेफ ने कभी अपनी मॉम से अच्छे से बात नहीं की। जेफ की मॉम कहती हैं कि जेफ बस अपने डैड के साथ जानवरों को काटा करता था और उसने अपनी मॉम से बात नहीं की और जेफ को अपनी मॉम की जरूरत नहीं है और जेफ की मॉम वहां से चली जाती है। जेफ अब अकेला रहने लगा था और स्ट्रेंज बिहेव करने लगा था। वो जानवरों के बॉडी पार्ट्स निकालता और उन्हें एसिड में डाल देता था। जेफ की मॉम एक सेंटर में काम करने लगी थी। जब वहाँ की हेड उन्हें बताती हैं कि वो जा रही हैं और जेफ की मॉम उनकी जगह काम कर सकती हैं। वो हेड बताती है कि जेफ की मॉम को डिप्रेशन था, पर अब वो ठीक हैं और वो उनकी जगह काम कर सकती हैं और जेफ की मॉम भी काम करने को तैयार हो जाती हैं। जेफ के स्कूल में उसके करियर के बारे में पूछा जाता है कि वो क्या चाहता है, जिसपे जेफ बताता है कि उसके डैड कहते हैं कि वो साइंस में अच्छा है और वो और उसके डैड जानवरों पर एक्सपेरिमेंट करते थे, पर वो इसे करियर नहीं बना सकता। जेफ कहता है कि वो कुछ और चाहता है। जेफ कहीं जा रहा होता है जब एक लड़का उससे लिफ्ट मांगता है। उस लड़के को अपने दोस्तों के पास पहुंचना था। जेफ उससे कहता है कि वो जेफ के साथ चले। जेफ के पास ड्रग्स हैं, वो ड्रग्स लेंगे और जेफ उस लड़के को उसके दोस्तों के पास छोड़ देगा और वो लड़का मान जाता है। वो लड़का और जेफ जेफ के घर चले जाते हैं। जेफ उसे अपने घर ले जाता है। वो ड्रग्स लेते हैं और वो लड़का जेफ से उसे उसके दोस्तों के पास चलने को कहता है, पर जेफ उसे उसके दोस्तों के पास नहीं ले जा रहा था और वो लड़का नाराज हो जाता है। जेफ उस लड़के को न जाने को कहता है, पर वो लड़का वहां से जाने लगता है और जेफ उसके सर पर मारकर उसे मार देता है। जेफ उस लड़के के साथ इंटीमेट होता है। तब जेफ को पता चलता है कि वो लड़का मर चुका है। जेफ उस लड़के को अपने घर के पास छुपा देता है और वापस आ जाता है, पर कुछ वक्त बाद जेफ उस लड़के को निकाल कर उसकी बॉडी के टुकड़े कर देता है और बैग में भरकर कहीं और डालने चला जाता है, पर पुलिस उसे रोक लेती है क्योंकि जेफ ने शराब पी थी और वो गाड़ी नहीं चला पा रहा था। पुलिस उससे पूछती है कि बैग में क्या है। जेफ कहता है कि उसके मॉम डैड का डिवोर्स हुआ था, इसलिए वो डिप्रेस था, इसलिए उसने घास काटी और अब वो वही डालने ले जा रहा था। जेफ अभी अडल्ट नहीं हुआ था, इसलिए पुलिस उसे छोड़ देती है, क्योंकि पुलिस उसे पकड़ लेती तो जेफ की लाइफ खराब हो सकती थी और जेफ वहां से चला जाता है। जेफ उस लड़के की बॉडी को वॉशरूम में डिस्ट्रॉय कर देता है और उसकी हड्डियों को तोड़ देता है, जिसके बाद सीन प्रेजेंट में आता है जहां जेफ पुलिस को अपनी कहानी सुना रहा था। पुलिस जेफ से पूछती है कि जेफ ने उस लड़के की हड्डी अलग जगह क्यों डाली, जिसपे जेफ कहता है कि उसे लगा था कि वो लड़का जेफ के पास है। जेफ बताता है कि वो उस लड़के की हड्डियां तोड़ना चाहता था, पर वो उन्हें पूरी तरह नहीं तोड़ पाया, इसलिए उसने ऐसा किया। जेफ कहता है कि वो ऐसा ही है। जेफ कहता है कि उसके साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ जिसकी वजह से जेफ ऐसा बन गया और वो पैदा होने से ऐसा ही है। जेफ बताता है कि वो उस लड़के को मारने के बाद दूसरे लोगों को भी लिफ्ट देना चाहता था, पर उसने ऐसा नहीं किया क्योंकि जेफ सुधरना चाहता था। और अब कहानी वापस पीछे जाती है जब जेफ ने अपने स्कूल के ऑनर ग्रुप के साथ खड़े होकर फोटो खिंचा ली थी और ये किसी को पता नहीं चला। जब उस ग्रुप के बच्चों ने वो फोटो देखी जो स्कूल बुक में छपी थी तो वो नाराज हो गए थे क्योंकि जेफ उस ग्रुप में नहीं था। जेफ के मार्क्स अच्छे नहीं आते थे और जेफ की उस फोटो के फेस को काला कर दिया गया था। जब जेफ ने ये देखा तो जेफ नाराज हो गया था। जेफ के डैड अपनी गर्लफ्रेंड के साथ जेफ के घर जाते हैं जेफ की मॉम से मिलने। जब जेफ के डैड को पता चलता है कि जेफ की मॉम वहां नहीं रहती, जेफ की मॉम जेफ को छोड़कर चली गई थी। लियोनल जेफ को अपनी गर्लफ्रेंड से मिलवाते हैं और वो जेफ को एक रेस्टोरेंट ले जाते हैं। लियोनल कहते हैं कि जेफ के साथ कुछ ठीक नहीं है क्योंकि जेफ शराब पीने लगा था और जेफ के पास से बदबू आने लगी थी। लियोनल को पता चलता है कि जेफ ने किसी कॉलेज में अप्लाई नहीं किया था। जेफ अपने डैड को बताता है कि वो नॉर्मल नहीं है और वो कुछ और करना चाहता है और कर भी चुका है। जेफ लियोनल को बताने ही जा रहा होता है कि उसने क्या किया है, पर तभी लियोनल कहते हैं कि वो जेफ का एक अच्छे कॉलेज में एडमिशन करवाएंगे और जेफ उन्हें नहीं बता पाता जेफ के डैड जेफ को एक अच्छे कॉलेज भेजते हैं, पर उन्हें उस कॉलेज के हेड बुला लेते हैं और बताते हैं कि जेफ क्लास नहीं आता और उसके ग्रेड्स खराब हैं और उसे निकाल दिया गया है। लियोनल जेफ से नाराज थे और वो जेफ को मिलिट्री में भेज देते हैं। जेफ मिलिट्री में सर्व करने लगा था और कुछ वक्त बाद वो अपने डैड से मिलने आता है। जेफ बताता है कि उसकी ट्रेनिंग हो गई है और उसे मेडिकल का काम मिला है, जिससे जेफ के डैड खुश हो जाते हैं। जेफ बताता है कि वहाँ उसके दोस्त भी बन गए हैं। जेफ को मिलिट्री में जिन मेडिसिन के बारे में बताया जाता था, उसे वो वहाँ के दूसरे लोगों पर यूज करता था। जेफ ने मिलिट्री में एक लड़के पर उस मेडिसिन का यूज करके उसे बेहोश कर दिया था और जेफ उसके साथ इंटीमेट हो गया था, पर जेफ ने ये अपने डैड को नहीं बताया था और कुछ वक्त बाद जेफ को मिलिट्री से भी निकाल दिया गया था। लियोनल जेफ को उसकी ग्रैंड मॉम के यहाँ ले आते हैं और कहते हैं कि जेफ को काम करना होगा, जिसपे जेफ मान जाता है। जेफ एक मीट काटने वाली शॉप में काम करने लगता है क्योंकि उसे मीट काटना पसंद था। जेफ की ग्रैंड मॉम जेफ के रूम में उसी पुतले को देखती हैं जिसे जेफ ने चुराया था। जेफ उस पुतले के बारे में अपनी ग्रैंड मॉम से पूछता है क्योंकि वो पुतला वहाँ नहीं था। जेफ की ग्रैंड मॉम कहती हैं कि जेफ को लड़के पसंद हैं और ये सही नहीं है, इसलिए जेफ उनके साथ फादर के पास चले और वो जेफ को ठीक कर देंगे। पर जेफ उनसे उस पुतले के बारे में पूछता है, जिस पे जेफ की ग्रैंड मॉम कहती हैं कि उन्होंने उसे गार्बेज वाले को दे दिया। इससे जेफ नाराज हो जाता है, पर जेफ अपनी ग्रैंड मॉम से माफी मांगता है। जेफ की ग्रैंड मॉम जेफ को एक फेयर में भेजती हैं, जहां जेफ को वही लड़का दिखने लगता है जिसको उसने मार दिया था और जेफ वहां उस इनविजिबल लड़के के साथ इंटीमेट होने लगता है। लोग ये देख लेते हैं और जेफ को अरेस्ट कर लिया जाता है, पर उसे छोड़ दिया जाता है। जेफ उसी शॉप में आता है जहां वो काम करता था, पर वो ओनर जेफ को निकाल देता है क्योंकि उसे पता चल गया था कि जेफ ने फेयर में क्या किया है। जेफ को एक ब्लड सेंटर में जॉब मिल गई थी जहां उसे लोगों का ब्लड कलेक्ट करना था। जेफ एक लड़के का ब्लड निकालता है और उसे अपने साथ ले जाता है और जेफ उस ब्लड को पी जाता है। जेफ एक बार में जाता है जहां उसे एक लड़का मिलता है जो गे था और जेफ उसके साथ चला जाता है। वो जेफ को लेके एक जगह जाता है जहां गेज आया करते थे। वो जेफ के साथ इंटीमेट होना चाहता था, पर जेफ कहता है कि वो उसके साथ कुछ वक्त रहना चाहता है और जेफ उसके साथ होता है जब वो खुद को उसी पुतले के साथ इमेजिन करता है, पर वो आदमी वहां से चला जाता है क्योंकि उसे जाना था। अब जेफ वहां लड़कों को लेके आने लगा था और जेफ एक लड़के को लेकर आता है और उसे ड्रिंक्स में ड्रग्स दे देता है और वो लड़का बेहोश हो जाता है। उस जगह का ओनर मेडिकल टीम बुलाता है। वो ओनर बताता है कि एक लड़का वहां आता है जिसने ये किया है। इससे पहले भी वो लड़कों को ड्रग्स दे चुका था, पर उसे उस ओनर ने बचा लिया था, पर ये लड़का बेहोश था जिससे मेडिकल टीम बचा लेती है। जेफ एक और लड़के के साथ वहां आता है, पर वहां का ओनर जेफ को निकाल देता है और जेफ के साथ आए लड़के से कहता है कि वो जेफ के साथ ना रहे क्योंकि वो लोगों को ड्रग्स देता है और वो लड़का भाग जाता है। जेफ को उस बार में एक और लड़का मिलता है जिसे लेके जेफ एक होटल में जाता है और उसकी ड्रिंक्स में जेफ ने ड्रग्स मिला दी थी, पर जेफ ने गलती से वो ड्रग्स वाली ड्रिंक खुद पी ली थी और वो लड़का जेफ के साथ इंटीमेट होना चाहता था, पर जेफ को नशा होने लगता है और वो उस लड़के के साथ इंटीमेट हो जाता है। पर जब जेफ को होश आता है तो जेफ देखता है कि वो लड़का मर चुका है। जेफ ने उसे मार डाला था। उस लड़के की बॉडी पर निशान था। जेफ उस लड़के को होश में लाने की कोशिश करता है, पर वो लड़का मर चुका था। जेफ उसे एक बैग में भर लेता है और अपनी ग्रैंड मॉम के घर ले जाता है और बेसमेंट में वो बैग रख देता है।
अपने ग्रैंड मॉम के जाने के बाद जेफ आरी से उस लड़के की बॉडी के टुकड़े कर देता है और एक बॉक्स लेके उसमें उस लड़के का सर रख देता है और ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। आई होप आप लोगों को मेरा एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। तो मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, एंजॉय करिए एंड बोरा है।